हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। तो सबसे पहले आप सबको वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह का टाइम है और मैं आई हूँ अपने घर के छत पर। आज मुझे कुछ आपको अपडेट देनी है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, ये देखिए, ये है मेरे भिंडी के पौधे, जिनके बीजों को मैंने एक महीना पहले ग्रो किया था और आप देख सकते हैं कितने छोटे छोटे से प्यारे प्यारे से बेबी प्लांट आ गए हैं और इनका साइज़ भी थोड़ा सा बड़ा हो गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं, और बहुत ही हेल्दी प्लांट है। तो बहुत ही अच्छा टाइम है। देखिए, गर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं और गर्मियों के मौसम में सब्जियों में आसानी से ग्रो होने वाली सब्ज़ी है हमारी भिंडी। भिंडी के पौधे बहुत ही आसानी से मतलब निकल आते हैं और इनकी अगर आप बीजों को लगा दें, बिल्कुल नॉर्मल मिट्टी में लगा दें, प्लेन मिट्टी में लगा दें, ये बहुत ही आसानी से इनकी बीजें जर्मिनेट हो जाती हैं और कुछ ही टाइम में छोटे छोटे से बेबी प्लांट आ जाते हैं। और ये बहुत ही मतलब इनकी स्पीड बहुत तेज़ होती है, बहुत ही जल्दी इनके पौधे बड़े होने लगते हैं। देखिए, एक महीने के अंदर ही ये पौधे कितने बड़े बड़े से हो चुके हैं और ये देखिए, और कितने हेल्दी प्लांट हैं। तो इनको मैंने एक महीना पहले इनके बीजों को ग्रो किया था। इस तरीके से मेरे पास ये पुराना सा टब था और इसी के अंदर मैंने इनकी बीजों को लगा दिया था और आप देख सकते हैं पौधे आ गए हैं, अच्छे साइज़ के बड़े बड़े पौधे हो गए हैं। तो ये बहुत ही अच्छा टाइम है कि इनको मैं अब नए पॉट में शिफ्ट कर दूं। तो इसी तरीके से ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर भी मैंने कुछ बीजों को ग्रो किया था और इनमें भी छोटे छोटे से बेबी प्लांट आ गए हैं। तो ये जो बेबी प्लांट आप देख रहे हैं, इनको मैंने पंद्रह दिन पहले इनकी बीजों को ग्रो किया था और देख सकते हैं आप। इसी तरीके से यहाँ पर भी देखिए, तो भिंडी के जो बीजें हैं बहुत ही ईजिली तरीके से जर्मिनेट हो जाती हैं और बहुत ही छोटे छोटे से जल्दी से प्लांट भी आ जाते हैं। और ये देख सकते हैं आप कितने सारे प्लांट्स आए हैं। तकरीबन सारी ही बीजें जो मैंने डाली थी सारी जर्मिनेट हो गई हैं। और ये देख सकते हैं आप यहाँ पर भी। तो अभी क्या है, जब ये पौधे थोड़े से बड़े हो जाएंगे, क्योंकि इनको मैंने पंद्रह दिन पहले इनकी बीजों को आ, मैंने लगाया था, तो ये पौधे अब थोड़े से जब बड़े हो जाएंगे तो मैं क्या करूँगी, जो बिल्कुल अच्छे हेल्दी प्लांट होंगे उनको मैं रखूँगी और जो थोड़े से कमज़ोर प्लांट होंगे उनको मैं हटा दूँगी और इसी में इस भिंडियों को मैं ग्रो कर दूंगी। आप देख सकते हैं जिसमें मैंने भिंडी को लगाया है, ये काफ़ी बड़े साइज़ का पॉट है, तो इसमें मैं चार से पाँच ही प्लांट छोड़ूंगी जो अच्छे हेल्दी प्लांट होंगे, बाकी जो कमज़ोर प्लांट होंगे उनको मैं हटा दूंगी। इसी तरीके से देखिए ये भी काफ़ी बड़ा है और ये एक पुराना ट्रंक है और इसमें मैं हमेशा सब्जियों को ही लगाती हूँ। तो इसमें भी देख सकते हैं आप कितने छोटे छोटे से प्लांट्स हैं, तो इनमें जो सबसे हेल्दी प्लांट होंगे उन्हीं को मैं रखूंगी। तो इतने बड़े पॉट में मैं कम से कम पाँच से छः प्लांट ही रखूंगी और जो अनहेल्दी प्लांट होंगे उनको मैं हटा दूंगी। तो अभी ये छोटे छोटे से बेबी प्लांट हैं और अभी इनको थोड़ा सा मुझे कम से कम पंद्रह दिन का मैं और टाइम दूंगी ताकि ये प्लांट थोड़े से बड़े हो जाएं। जैसे कि ये वाले प्लांट हैं। तो आप लोग भी बहुत ही सिंपल तरीके से अपने घर में ही भिंडी के पौधे उगा सकते हैं और उनसे अच्छी हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। और भिंडी के पौधों में सबसे अच्छी खासियत ये होती है कि ये छः से सात महीना अच्छी तरीके से ग्रोथ करते रहते हैं और भिंडियाँ आते ही रहती हैं और आपको घर में बिल्कुल ऑर्गेनिक, हेल्दी भिंडियाँ खाने को मिलेंगी। तो मैं तो कोशिश करते रहती हूँ। पिछले साल भी मैंने भिंडी के बहुत सारे पौधे लगाए थे और मुझे बहुत ही अच्छा उनका रिजल्ट मिला। बहुत सारी मैंने भिंडियाँ भी हार्वेस्ट की। तो बहुत आसानी से आप भी घर के अंदर भिंडियों के पौधे उगा सकते हैं। वेस्ट मटेरियल में उगाइए, नॉर्मल मिट्टी में भी अगर इनको लगा देते हैं तो ये आसानी से चल जाते हैं। बस थोड़ी बहुत इनके अंदर आप खाद ऐड कर दें महीने डेढ़ महीने में। और आप अगर आपके घर में छत है तो आप छत पर भी शुरुआत कर सकते हैं। तो मैं सबसे पहले बताना चाहूँगी कि भिंडी के पौधे लगाने के लिए आपको पॉट कितने इंच का लेना है। तो देख सकते हैं आप इस तरीके से पुरानी बकेट ले सकते हैं या ग्रो बैग्स ले सकते हैं। भिंडी के पौधे लगाने के लिए हमेशा आपको 12 से 15 इंच के ही पॉट लेने हैं। चाहे आप पॉट ले लीजिए, चाहे इस तरीके से ग्रो बैग्स ले लीजिए। ये बहुत ही ईजिली तरीके से ऑनलाइन मिल जाते हैं और कम प्राइस में ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी के होते हैं, काफ़ी दिनों तक चलते हैं, ये देख सकते हैं। तो इनमें मैंने बैगन के पौधे लगाए थे और अभी ये बिल्कुल फ्री हैं, तो इनके अंदर ही मैं भिंडी के पौधों को शिफ्ट कर दूंगी। दो दो पौधे ही लगाऊंगी और ये बहुत ही आसानी से लग जाएंगे। और मैं बताना चाहूँगी कि भिंडी के पौधे लगाने के लिए आप हमेशा काफ़ी खाद वाली मिट्टी लें। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये देखिए बिल्कुल कितनी खाद वाली मिट्टी है। तो आप एक हिस्सा मिट्टी ले सकते हैं, एक हिस्सा गोबर की खाद ले लें, क्योंकि भिंडी के पौधों को गोबर की खाद बहुत अच्छी लगती है। बस ये दो चीज़ ही बहुत ही ज़्यादा काफ़ी होंगी आपके पौधे के लिए। और देखिए सब्जियां जो होती हैं उनका लाइफ टाइम ज़्यादा नहीं होता है, पाँच से छः महीने के अंदर ही उनको सब कुछ करना होता है, बढ़ना होता है, फल फूल देना होता है। तो देखिए आप जब भी आ, किसी भी सब्जी के पौधे लगाते हैं तो उनके लिए आपको काफ़ी खाद वाली मिट्टी ही लेनी चाहिए। और अगर आपके पास बहुत ज़्यादा खाद नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं, प्लेन मिट्टी में भी भिंडी के पौधों को ग्रो कर सकते हैं। और बाद में ऊपर से इनको आप 10 से 15 दिनों के बाद या एक डेढ़ महीने के गैप पर थोड़ी सी वर्मिंग कंपोस्ट या किचन वेस्ट कंपोस्ट हो या गोबर की खाद आप एक मुट्ठी डेढ़ मुट्ठी दे सकते हैं। इससे आपके भिंडी के पौधे बहुत ही हेल्दी बने रहेंगे और अच्छी तरीके से आप अच्छी हार्वेस्टिंग ले सकते हैं। साथ में मैं बताना चाहूँगी कि भिंडी के जो पौधे होते हैं इनको पानी बहुत कम पसंद होता है, तो आप पानी हमेशा चेक करके दें। जब पॉट की मिट्टी ड्राई हो जाए तब आप इनको पानी दें। और पंद्रह पंद्रह दिनों पे आप इनको लिक्विड फर्टिलाइज़र भी दे सकते हैं, जिसमें आप गोबर की खाद और सरसों की खली का फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। बाकी जो सारी अपडेट होगी वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी।